जै माता दी आज शुक्रवार के दिन आये सुनते हैं मा अनपुर्णा की यह कथा एक समय की बात है कासी निवासी धनन्जय की पत्नी का नाम सुलचडा था उशे अन्य सबसुक प्राप थे कीवर निर्धनता ही उसकी दुख का कारण थी यह दुख उसे हर समय सताता था एक दे सुलचडा पती से बोली श्वामी आप कुछ उधम करो तो काम चले इस प्रकार कब तक काम चलेगा सुलचडा की बात धनन्जय के मन में बैठ गए और वह उस दिग विश्वनात संकर जी को प्रसंद करने के लिए बैठ गया और कहने लगा ही दिवाधी देव भी सिस्वर मुझे पूजा पाठ कुछ आता नहीं है किवर तुम्हारे भरों से बैठा हूं इतनी बिंती करके वह दो तीन दिन भूखा प्यासा बैठा रहा यह देखकर भगवान संकर ने उसके कान में अनपुर्णा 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 इस प्रकार तीन बार कहा यह कौन क्या कह गया इसी सूच में धननजय पड़ा रह गया कि मंदी से आते ब्रामरों को देखकर पूछने लगा पंडी जी अनपुर्णा कौन है ब्रामरों ने कहा तु अनचोड बैठा है सो तुझे अन की ही बात सूचती है जा घर जाकर अनग्रहर कर धननजय घर गया इस्त्री से सारी बात कही वह बोली नात चिंता मत करो श्वयम संकर जी ने यह मंत्र दिया है विश्वयम ही खुलासा करेंगे आप फिर जाकर उनकी अराधना करो धननजय फिर जैसा का तैसा पूजा में भैठ गया रात्री में संकर जी ने आग्या दी कहा तु पूर्वदिशा में चला जा वह अनपूर्णा का नाम जबता जाता और रास्ते में फल खाता जर्णों का पानी पीता जाता इस प्रकार कितने ही दिनों तक चलता गया वहां उसे चादी सी चमकती बन की सोभा देखने में आई शुन्दर सरूवर देखने में या उसके किनारे कितनी ही अपसराएं जुन्द बनाए बैठी थी एक कथा कहती थी और सब मा अनपुन्ना इस प्रकार बार बार कहती थी यह अगहन मास की उजेली रात्री थी और आज से ही ब्रत का आरंभ था जिस सब्द की खोज करने वह निकला था वह उसे वहां सुनने को मिला धननजय ने उनके पास जाकर पुछा ही देवियों आप यह क्या कर रही हो उन सब ने कहा हम सब मा अनपुन्ना का ब्रत करती है ब्रत करने से की गई पूजा क्या होता है यह किसी ने किया भी है इसे कब किया जाए कैसा ब्रत है और इसकी बिधी क्या है मुझसे भी कहो वे कहने लगी इस ब्रत को सब कोई कर सकते है 21 दिन तक के लिए 21 गाठ का सूथ लेना चाहिए 21 दिन यदि न बने तो एक दिन उपवास करें यह भी न बने तो कीवल कथा सुनकर प्रसाद लें निरा हार रहकर कथा कहें कथा सुनने वाला कोई न मिले तो पीपल के पत्तो को रख सुपारी या घित कुमारी ब्रिच को सामने कर दीपक को साची कर शुर्य गाय तुलसी या महादीव को बिना कथा सुनाएं मुख में दाना न डालें यदि भूल सी कुछ पर जाएंगें तो एक दिवस फिर उपवास करें ब्रत के दिल क्रोध न करें और जूठ न बोले धनन जय बोला इस ब्रत के करने से क्या होगा वे कहने लगी इसके करने से अंधों को नेत्र मिले लोनों को हाथ मिले नेधन के घर धन आये बाजी को संतान मिले मुर्ख को बिद्या आये जो जिस कामना से ब्रत करे, मा उसकी इच्छा पूरी करती है, वह कहने लगा, बहनो मेरी भी धन नहीं है, बिद्या नहीं है, कुछ भी तो नहीं है, मैं तो दुख्या ब्रामहर हूँ, नुझी इस ब्रत का सूत दोगी, हाँ भाई, तेरा कल्यार हूँ, तुझी दिंगी, ले इस ब्रत का मंगर सूत ले, धन अन्जय ने ब्रत किया, ब्रत पूरा हुआ, तभी सरूवर में से 21 खन की शुवर सीरी, हीरा मोती जड़ी हुई, प्रकट हुई, धनन जय, जय अनपूर्णा, अनपूर्णा कहता जाता था, इस प्रकार कितनी ही सिर्या उतर गया, तो क्या देखता है कि, करोडों सूर्य से प्रकाशमान अनपूर्णा का मंदिर है, उनके सामने शुवर सिंगासन पर माता अनपूर्णा विराजमान है, सामने भिच्छा है तू, संकर भगवान खड़े है, दिवंगनाएं चवर डुलाती है, कितनी ही हत्यार बांधे पहरा देती है, धननजय दोरकर जगदंबा के चड़ों में गिर गया, देवी उसके मन का कलेस जान गई, धननजय कहने लगा, माता आप तो अंतर यामिनी हो, आपको अपनी दसा क्या बताऊं, माता बोली मेरा ब्रत किया है, जा संसार तेरा सतकार करेगा, माता ने धननजय की जिवा पर बीज मंत्र लिख दिया, अब तो उसकी रूम रूम में बिद्या प्रकट हो गई, इतनी में क्या देखता है कि वह कासी विशुनात के मंदीर में खड़ा है, मा का बरधान ले, धननजय घर आया, सुलचरा से सब बात कही, माता जी की क्रिपा से, उसके घर में संपत्ती उमरने लगी, छोता सा घर बहुत बड़ा गिना जाने लगा, जैसे सहत के छत्ते में मक्खियां जमा होती हैं, उसी प्रकार अनेक सगे संबंधी आकर उसकी बढ़ाई करने लगे, कहने लगे, इतना धन और इतना बड़ा घर, सुन्दर संतान नहीं तो, इस कमाई को कौन भोग करेगा, सुलचरा से संतान नहीं है, इसलिए तुम दूसरा विवाह करो, अनिच्छा होते हुए भी, धननजय को दूसरा विवाह करना पड़ा, और सती सुलचरा को सौत का खुठाना पड़ा, इस प्रका दीन बीत्ते गए, फिर अगहन मास आया, नई बंधन से वधे, पती से सुलचरा ने कहलाया कि, हम ब्रत के प्रभाव से शुखी हुए है, इस कारर यह ब्रत छोड़ना नहीं चाहिए, यह माता जी का प्रताप है, जो हम इतने संपन और शु सुलचरा की बात सु, धननजय उसके यहां आया, और ब्रत में बैठ गया, नई बहु को इस ब्रत की खबर नहीं थी, वह धननजय के आने की राह दीख रही थी, दिन बित्ते गए, और ब्रत पूर होने में तीन दिवस बाकी थे की, नई बहु को खबर पड़ी, उसके मन मे इस्या की ज्वाला दहक रही थी, सुलचरा के घर आ पहुची और उसने वहां भगदर मचा दी, वह धननजय को अपने साथ ले गए, घर में धननजय को थोड़ी देर के लिए निद्रा आ गए, इसी समय नई बहु ने उसका ब्रत का सूत तोड़कर आग में फेक दिया, अ अब तो माता जी का कोब जाग गया, घर में अकस्मात आग लग गए, सब कुछ जलकर खाक हो गया, सुलचरा जान गए और पती को फिर अपने घर ले आई, नई बहु रूठ कर पिता के घर जाबल थी, पती को परमीश्वर मानने वाली, सुलचरा बोली, नात घबडाना न माता जी की कृपा अलवकिक है, पुत्र कुपुत्र हो जाता है, पर माता कुमाता नहीं होती, अब आप स्रध्धा और भक्ती सी अराधना सुरू करो, वे जरूर हमारा कल्यार करेंगी, धनन्जे फिर माता की पीछी पर गया, फिर वही सरोवा सीधी प्रकत हुई, उसमें म अनपूर्णा कहकर वह उतर गया, वहां माता जी के चड़ों में रूधन करने लगा, माता प्रसंद हो बोली, यह मेरी स्वर की मुर्ती ले, उसकी पूझा करना तो फिर सुखी हो जाएगा, जा तुझी मेरा आसिरबाद है, तेरी इस्त्री सुलच्छरानी, स्रधासी मेरा ब्रत किया है, उसे मैंने पुत्र दिया है, धननजे ने आखें खोली तो, खुद को काशी विशुनात के मंदिर में खड़ा पाया, वहां से फेद, उसी प्रका घर को आया, इधर सुलच्छडा के दिन चरहे, और महीने पूरे होते ही, पुत्र का जन्म हुआ, गाव में आ इस प्रका उसी गाओं के निशंतान सीट के पुत्र होने पर, उसने माता अनपूर्णा का मंदिर बनवा दिया, उसमें माता जी धूमधाम से पधारी, यग्यकिया और धननजे को मंदिर के आचार्य का पद्दे दिया, जीरिका के लिए मंदिर की दच्छडा और रहने के बड़ा सुन्दर सा भवन दिया, धननजे इस्त्री पुत्र सहे वहां रहने लगा, माता जी की चढ़ावे में भरपूर आमदनी होने लगी, उधर नई बहु के पिता के घर डाका पड़ा, सब लूट गया, वी भीक मांकर पेट भरने लगे, सुलच्छडा ने यह सुना तो उन्हे बुला भेजा, अलग घर में रख लिया, और उनके अनुवस्त का प्रवंध किया, धननजे सुलच्छडा और उसका पुत्र माता जी की क्रिपा से आनंद से रहने लगे, माता जी ने जैसे इनकी भंडार भरे, वैसे सबकी भंडार कर दो का जी जैसे लिए d खामोंगा